लाइक, शेर, सब्सक्राइब और प्लिक अन बेल आइकोन तो नेवर मिस अन अपडेट फ्रम एपेक अमर्त्य सैन जिनका काम उनके नाम की तरह ही अमर है एक केमेस्ट्री प्रोफेसर के घर जन में और उनके नाना के मित्र महान कवी रबिंदर नाथ टैगोर ने ही अमर्त्य को उनका ये अनोखा नाम दिया अमर्ते जी ने अपनी पढ़ाई भी रबिंदर नाथ टैगोर के ही स्कूल विश्व भारती से पूरी की और उसके बाद प्रेसिडेंसी कॉलिज से एकॉनमिक्स में बीए की पढ़ाई शुरू कर दी लेकिन जल्दी ही उनके अकेडमिक्स पर ब्रेक लग गया उन्हें ओरल कैंसर से डाइगनॉस किया गया उनकी हालत खराब थी वो महीनों हॉस्पिटल में रहे पर वो उस मौके का भी फायदा उठाते और आसपास के लोगों को देख कर जो कुछ भी सीख सकते थे वो सीखते इस दौरान अपनी नर्ज से बात करते हुए उन्हें रियलाइज हुआ कि लोगों की सेहत से सोसाइटी की डिवेलपमेंट मेजर होती है ठीक होने के बाद उन्होंने इस थियरी को और एक्स्प्लॉर करना शुरू किया 1943 में बंगाल में भयंकर सूखा पड़ा था जिसमें लाखों लोगों ने अपनी जान गमाई थी अमर्ते जी ने उसे अपनी रिसर्च का सबजेक्ट बनाया और किलोमेटर किलोमेटर साइकल चला कर वो इस भुखमरी के बारे में डेटा एकठा करने में जुट गए सारे डेटा को स्टड़ी करने के बाद उन्होंने अपनी रिसर्च में ये पाया कि ज्यादातर जान गमाने वाले लोग समाज की निचले आर्थिक्स तरवाले थे हालांकि बंगाल की जीडीपी हाय थी लेकिन समाज में एक इंकम गाप था जिनके पास पैसे थे वो सूखे को सर्वाइव कर गए लेकिन जो गरीब थे उन्हें अपनी जान गमानी पड़ी इस बात ने अमर्ते जी को जीडीपी से उठकर सूशल वेलफेर का एक नया मापडंड यानि मेट्रिक सिस्टम डिवलप करने के लिए प्रेरित किया ये नया सिस्टम था हिउमन डिवलपमेंट इंडेक्स यानि HDI का HDI वो मापडंड है जिसे आज योनाइटेड नेशन्स जैसी संस्थाएं किसी भी देश के विकास को परखने के लिए इस्तिमाल करती है अमर्ते सेन जी ने दुनिया को ये बताया कि सिर्फ GDP के जरिये देश के विकास को मेज़र करना सही नहीं है क्योंकि हाई नैशनल इंकम होते हुए भी देश के सभी नागरिक, हेल्दी और खुश ना हुए तो डिवलप्मेंट अधूरी है उन्होंने एक ऐसा मापदंड बनाया जो लोगों का वेलफेर सही तरीके से माप सके तीन चीजे लाइफ एक्सपेक्टेंसी, एडुकेशन और पर कैपिटा इंकम को जोड़ कर उन्होंने डिवलप्मेंट मेजर करने का एक फॉर्मिला बनाया ये फॉर्मिला जिसे हम HDI भी बुलाते हैं वेलफेर एकॉनमिक्स की दुनिया में एक मिसाल बन गया और 1990 में HDI एक इंटरनाशनल स्टैंडर बन गया जिसके तहत अलग-अलग कंट्रीज को स्टडी किया जा सके HDI डिवलप करने के साथ साथ उनका ध्यान जेंडर इनिक्वालिटी की तरफ भी गया जो उस वक्त भारत में एक बहुत ही बड़ी समस्या थी उन्होंने जेंडर इंबैलन्स समझने के लिए गाउं गाउं जाकर पांच साल के लड़के और लड़कियों का वजन कंपेर करना शुरू किया ऐसा करने पर उन्हें पता चला कि लड़कों के मुकाबले लड़कियों को अच्छी मेडिकल केर, नूट्रिशन और ट्रीटमेंट नहीं मिलती और इसके शुरुवात लोकल गव्मेंट लेवल से ही होती है उनकी ये स्टडी इंडियन गव्मेंट के लिए एक आई ओपनर जैसी साबित हुई और गाओं में लड़कियों के लिए मेडिकल फसिलिटीज बहतर हुई और लड़कियों से जुड़ी कई समस्याओं पर अब गव्मेंट का ध्यान जाना शुरू हो गया अमर्तिय सेन को अपने काम की वज़ा से हावर्ड, केंब्रिज और M.I.T. जैसी टॉप यूनिवर्सिटीज में आज भी लेक्चर्स देने के लिए बिलाया जाता है और उन्हें पाँच कॉंटिनिंट से अलग-अलग कॉलेजिज ने 100 से भी ज्यादा ओन्ररी डिग्रीज दी है उनको 1998 में नोबल मेमोरियल प्राइस से नवाजा गया लेकिन उन्होंने उसके साथ आने वाली धनराशी से प्रतीची फंड खोला जो भारत और बांगलादेश में शिक्षा, स्वास्थ है और जेंडर एक्वालिटी जैसी समस्याओं से लड़ने का काम करती है भारत सरकार ने भी Mother Teresa of Economics के नाम से बुलाए जाने वाले अमर्त्य सेन को Welfare Economics में उनके कॉंट्रिबूशन के लिए 1999 में भारत रतन दे कर सम्मानित किया